हेलो एवरीवन, राधे राधे। अहोई अष्टमी व्रत की आप सभी लोगों को हार्दिक शुभकामनाएं। अहोई माता सभी के बच्चों पर अपना आशीर्वाद बनाए रखें। बच्चों के उज्जवल भविष्य के लिए, दीर्घ आयु के लिए और कुशल मंगल के लिए किया जाने वाला अहोई अष्टमी या होई अष्टमी के व्रत के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी, आज की इस वीडियो में हम यही देखने वाले हैं। वीडियो आपको पसंद आए, थोड़ी भी यूजफुल लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो देखिए, सबसे पहले तो आप कोई पट्टा वगैरह ले लीजिए जिसपे आप माता रानी को बिठा के पूजन करेंगे। आप चौकी वगैरह लगा के भी पूजन कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो डायरेक्ट जमीन में थोड़े से दाने रख के भी पूजन कर सकते हैं। तो अगर आप चौकी लगा रहे हैं तो चौकी लगा लें, तो उसके लिए आपको पट्टा वगैरह चाहिएगा। उसके बाद देखिए, हमें इस तरह का पोस्टर या कैलेंडर चाहिए होगा अहोई माता का। तो देखिए इस तरह से होता है। और पहले के ज़माने में तो ना गेरू से छापा भी जाता था, तो अगर आप छापना जानते हैं तो आप या तो डायरेक्ट दीवार पे बना लें या फिर पेपर पे बना के भी दीवार पे चिपका सकते हैं। पर इस तरह के बहुत आसानी से मिल जाते हैं सभी जगह, तो आप ये ले भी सकते हैं। उसके बाद हमें चाहिए होगी मिट्टी की मटकी। तो देखिए हमारे यहाँ तो ना इसे लोकल भाषा में कमोई बोला जाता है, तो ये लेनी है हमें। देखिए करवा वो होता है जिसमें छेक होता है, जिससे हम पानी देते हैं, वो नहीं लेना। इसमें आपको कमोई लेनी होती है, छेक वाला हमें नहीं लेना होता इसमें। तो इसमें हमें दो लेने होते हैं, दो घड़े चलती है इसमें, यानी कि दो घड़े। आप चाहें तो छोटे छोटे ये इस तरह के घड़े ले सकते हैं, मटकी ले सकते हैं छोटी। आप चाहें तो बड़े वाले मटके भी ले सकते हैं। पहले आप उनका पूजन कर लेंगे और बाद में वो आपके गर्मियों में पानी पीने के काम भी आ जाते हैं। इस तरह की यूज़ कम हो पाती हैं, तो अगर आपको लेनी है तो आप बड़ी भी ले सकते हैं। तो आपको टोटल में दो चाहिए, चाहे तो आप एक मिट्टी की ले लें, एक किसी धातु की ले लें, चाहे तो दोनों मिट्टी की ले लें, छोटी या बड़ी आपकी मर्जी है। गणपति भगवान की कोई फोटो, मूर्ति या प्रतिमा ले लें। और आज के दिन ना हल्दी का पूजन विशेष रूप से महत्व रखता है, तो आप हल्दी ले लें पूजन के लिए, साथ में आप रोली ले लें टीका करने के लिए, और थोड़े से हमें चाहिएंगे चावल। और हमें आज के दिन ना अनाज चाहिए होगा माता रानी के आगे ढेरी करने के लिए, तो गेहूं मिल जाए तो अति उत्तम है, नहीं तो आप बाजरा ले सकते हैं, मिक्स अनाज ले सकते हैं, या फिर आप चाहें तो चावल भी ले सकते हैं। तो आप अपने हिसाब से ले लें, एक कटोरी ले लें, एक डोंगा ले लें, ये हमें दान करने होते हैं। साथ ही में देखिए इस तरह से मोली या कलावा ले लें आप। साथ ही में हम यहाँ पे ले लेंगे पताशे, तो पताशे ले लेंगे। हमें इनसे जो है ना बायना भी निकालना होता है, भोग वगैरह लगाने के लिए भी चाहिए। आप चाहें तो इसकी जगह पे आप गुड़ भी ले सकते हैं। आज के दिन जो है ना पूड़े भी बनाए जाते हैं, तो आप पूड़े बना लीजिएगा, नहीं तो आप कोई भी मिठाई ले सकते हैं, आप लड्डू बर्फी वगैरह कुछ भी ले सकते हैं भोग के लिए। और चाहें तो आप अपने घर में हलवा बना लें, पूड़े बना लें, तो कुछ भी माता रानी को भोग लगाने के लिए आप ज़रूर से ले लें। उसी के साथ साथ आप धूप और दीप ले लें। तो देखिए कई जगह पे तो धूप दीप जला के पूजन किया जाता है, कई जगह पे ठंडा पूजन होता है। तो आप यहाँ पे अगर धूप दीप लेते हो तो आप ले लें, और अगर ठंडा पूजन होता है तो आप स्किप कर सकते हैं, आप दिया वगैरह रहने दीजिएगा, खाली आप इस तरह से भी पूजन कर सकते हैं। आज के दिन हरे रंग के फल चढ़ाने का विशेष महत्व होता है और उसमें भी सिंगाड़ा सबसे उत्तम रहता है। तो आप सिंगाड़े ले लीजिए, सिंगाड़ा नहीं मिल रहा है तो आप खीरे ले सकते हैं, अमरूद ले सकते हैं और कोई भी आप हरा फल ले सकते हैं। और इसके अलावा चाहें तो आप और भी फल ले सकते हैं।
और ये जो हम कमोई रखते हैं ना, इसमें कुछ जगह पे तो दोनों में पानी भरा जाता है और कुछ जगह पे एक में अनाज भरा जाता है। तो अगर आपके यहाँ पे भी अनाज भरते हैं तो फिर उसके हिसाब से आप फालतू अनाज ले लीजिएगा, जो भी आपको भरना हो, गेहूँ, चावल, बाजरा, तो आप वो ले लीजिएगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया, ये जो दो कमोई लेंगे हम, दो घड़ लेंगे, उसमें से एक आप चाहें तो अपने घर का जो पूजा का लोटा होता है वो यूज़ कर सकते हैं या स्टील का यूज़ कर सकते हैं, तो इस तरह भी ले लीजिएगा आप। और आप जो मिट्टी की लेंगे वो आपको कोरी ही लेनी है, यानी कि नई लेनी है। एक तो आपको ज़रूर से कोरी लेनी होती है, दूसरी आप चाहें तो अपनी घर की यूज़ कर सकते हैं। साथ में हम देखिए एक साड़ी ले लेंगे। इस दिन जो है सासू माँ को बायना निकाल के साड़ी भी दी जाती है, तो साड़ी ले लीजिए। उसके ऊपर आप एक बिंदी का पत्ता तो ज़रूर से रखिए, बाकी आप अपने हिसाब से और भी सुहाग की सामग्री रख सकते हैं, पाँच चीज़ सात चीज़। साथ ही में हमें कुछ दक्षिणा चाहिएगी। तो देखिए अगर आपकी सासू माँ ही कहानी सुनाते हैं तो आप एक जगह दक्षिणा लेंगे, और अगर आपके यहाँ पे कोई पंडतायनी या बामनी आती है कहानी सुनाने तो उनको आप अलग से दक्षिणा देंगे, और सासू माँ के लिए आप अलग से दक्षिणा, यानी कि दो जगह दक्षिणा लेंगे। और साथ ही में हमें चाहिए एक लोटा जल कहानी सुनने के लिए। इसी के साथ साथ देखिए आज के व्रत में जो विशेष महत्व रखती है वो होती है ये साऊ माता की माला। तो देखिए इस तरह के चांदी के मोती पिरोए जाते हैं, ये साऊ माता होती हैं और इन्हीं की कहानी भी कही जाती है आज के व्रत में, तो इन्हीं के लिए विशेषकर ये व्रत रखा जाता है। तो देखिए इस तरह की ये चांदी की माला होती है और जब भी घर में कोई लड़का पैदा होता है या लड़के की शादी होती है तब इसमें दो दो करके मोती बढ़ाए जाते हैं, और कुछ लोग तो हर साल भी बढ़ाते हैं। तो अगर आपके यहाँ पे भी शादी हुई है या लड़का हुआ है तो, या अगर आप हर साल बढ़ाते हैं तो इसके दो मोती आपको व्रत वाले दिन बढ़ाने होते हैं, तो आप वो मोती भी ले लें। और अगर आपके यहाँ पे किसी भी कारण से नहीं ये होती साऊ माता की माला तो कोई बात नहीं, आप इसके बिना भी पूजन कर सकते हैं, इसे आप स्किप कर सकते हैं। कैलेंडर में तो साऊ माता का चित्र दिया ही होता है। तो देखिए इस तरह से ये कुल सामग्री है जो हमें अहोई व्रत में चाहिएगी, और इसका आप पूजन कैसे कर सकते हैं उसकी सरल विधि आ चुकी है चैनल पे, और व्रत में भूल कर भी क्या चीज़ें नहीं करनी चाहिए और कैसे व्रत करना चाहिए डिटेल में मैंने वीडियो में बताया है, आप उसे ज़रूर चेक कीजिएगा। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। और अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं, थोड़ी भी यूज़फुल लग रही हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में होई माता की जय लिखना ना भूलें। जय होई माता।